हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरी YouTube channel my family garden and home में। और दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। और दोस्तों ये लोग आप लोग देख रहे होंगे मेरे यहाँ ये रखा हुआ है geranium ka paudha, flower plant है और मैं इसको नर्सरी से लेके आई थी। ये विंटर flower plant है दोस्तों, लेकिन अभी तक इसमें अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसमें बहुत ही अच्छे फूल आते हैं, गुच्छों में फूल आते हैं। कई लोगों के यहाँ अच्छे फूल नहीं आते हैं, क्यों नहीं आते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे यहाँ जिस तरीके से मैं केयर करती हूँ बहुत ही अच्छे फूल आते हैं। आप लोग देख सकते हैं इतना ही बड़ा अभी एक फूल आ चुका था, पहले भी हमने उसको हटा दिया क्योंकि उसके फूल सूख चुके थे, क्योंकि फर्स्ट वही निकला था। और तो दोस्तों देखिए इसके जो पत्ते हैं, लीव हैं, जो पत्तियां हैं, एक भी पत्ती आप लोगों को दोस्तों पीली नहीं दिखेगी मेरे प्लांट में। देखिए कई लोगों के यहाँ इसके पत्ते पीले पड़ जाते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आप लोग इस तरीके से केयर करते हैं जिस तरीके से मैं इसकी केयर करती हूँ तो आपका पौधा बहुत अच्छा रहेगा। इस तरीके से ढेर सारी कलियां निकलेंगी, देख सकते हैं अभी ढेर सारे फूल बनने वाले हैं, कलियां निकल रही हैं इसकी। और दोस्तों देखिए ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है दोस्तों। अगर इसकी आप लोग कटिंग लगाना चाहते हैं तो कटिंग बहुत ईजिली ग्रोथ हो जाती है। इस तरीके से अगर इस प्लांट को आप एक ही बार आपको नर्सरी से लाना पड़ेगा, बार बार इस प्लांट को खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसकी कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। और मैंने कटिंग ग्रो की भी है अभी फरवरी में, तो इसका बहुत अच्छा चांस है आप कटिंग ग्रो कर सकते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया हुआ है कि अगर आप लोग इस प्लांट को स्टोर करना चाहते हैं, बहुत सारे पौधे तैयार करना चाहते हैं, इसकी कटिंग अभी लगा लीजिए, बहुत अच्छे से लग जाती है। तो दोस्तों देखिए ये आप लोग देख सकते हैं इसकी मिट्टी, जो मैंने मिट्टी बनाई हुई थी दोस्तों, इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। कई लोग क्या करते हैं इसमें ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो इसकी पत्तियां खराब होने लगती हैं। और देखिए दोस्तों इसके पौधे की ग्रोथ मैं आप लोग को दिखा देती हूँ, बहुत ही हेल्दी पौधा हुआ है। देखिए इस तरीके से पौधा बहुत अच्छा हुआ है। और दोस्तों इसमें थोड़ी सी ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि पानी ज़्यादा नहीं देना है, और पानी के साथ साथ दोस्तों इसकी थोड़ा सा गुड़ाई कर देना है बीच बीच में, हर दस से पंद्रह दिन में इसकी गुड़ाई कर दें। और गुड़ाई करने के बाद दोस्तों सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बात होती है दोस्तों, जो ध्यान नहीं देते हैं, कई लोग गलती कर देते हैं और वो गलती की वजह से ये पौधा ख़राब होने लगता है। इसको फुल सनलाइट में रखते हैं दोस्तों। मैंने देखा है कि अगर आप इसको सनलाइट में रखते हैं तो इसके जो फ्लावर रिंग होती है अच्छी नहीं होती है, जो पौधे की ग्रोथ होती है वो अच्छी नहीं होती है, वो धीरे धीरे होने लगती है और पौधा जो है तो एक सीमित होकर रह जाता है, आगे बढ़ता नहीं, ग्रोथ नहीं होती इसकी। तो देखिए मैंने इसको ऐसी जगह पे रखा हुआ है, मेरे यहाँ पे सीढ़ी है, सीढ़ी पे यहाँ पे सुबह की ही धीमी धीमी सी धूप आती है दो से तीन घंटे की और इसके बाद धूप नहीं आती है ज़्यादा यहाँ पे। तो ऐसी जगह पे अगर इस प्लांट को आप रखेंगे तो बहुत अच्छा पौधा हो, होगा आपका तैयार होगा। आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसमें फर्टिलाइज़र की। तो दोस्तों मैंने तो एक एक से दो बार इसमें लिक्विड खाद दिया हुआ है गोबर की खाद का लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया हुआ है। और अगर आप वो नहीं दे पाते तो सबसे आसान फर्टिलाइज़र है इसके लिए दोस्तों, जो ईजिली मिल जाता है, आप लोगों के यहाँ भी मिल जाएगा। और बहुत आसान होता है, उसको यूज़ करना भी आसान होता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो आपका पौधा ऐसे ही हरा भरा बना रहेगा, उसकी ग्रोथ अच्छी होती रहेगी। तो दोस्तों, वो है डीएपी डीएपी खाद होती है दोस्तों जो तो उसके दाने आप लोग डाल दें, उससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। आप लोग देख सकते होंगे मेरे यहाँ पे डली हुई है। इसमें 10 से 12 दिन में ज़रूर डाल दें, ज़्यादा मात्रा में नहीं डालना है। आप गमले के हिसाब से डालें, आपकी गमले में मिट्टी कितनी है, कितना बड़ा आपने पॉट लेके रखा हुआ है। तो इस तरीके से आप लगाएँगे तो बहुत अच्छी इसकी फ्लावरिंग होगी दोस्तों। देखिए, अभी ये ऊपर इतनी फ्लावरिंग हुई है और नीचे काफ़ी कलियाँ बन रही हैं दोस्तों, बहुत सारी इसमें अभी बन रही हैं। और इस तरीके से ये दूसरा भी है, इसमें बहुत सारी कलियाँ बन रही हैं। तो आप, अगर आपने भी लगा के रखा तो इस तरीके से केयर कीजिएगा तो बहुत अच्छा आपको फ्लावरिंग और रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। देखिए इस तरीके से गुच्छे बन रहे हैं, काफ़ी सारे बन रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, अभी छोटे छोटे भी निकल रहे हैं, बहुत छोटे हैं कुछ। इस तरीके से दोस्तों देखिए, आप लोग भी केयर करें, आपका पौधा बहुत अच्छा हो जाएगा। ये थी दोस्तों थोड़ी सी मेरी जानकारी, आप लोग कैसे लगी वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक ले थैंक यू, बाय बाय.